वरंडा में एक अलमारी है जो मुझे साफ करनी है पर पता है टाइम नहीं है रोज उस्तियू मैं करूंगी टाइम ही नहीं निकल पाता है मैंने इस ब्रैंड टॉन पे गई थी इसका इतना अच्छा नाम है पर उन्होंने मेरे साथ ऐसा सुलूक किया और मुझे इतना गंदा प्रड़क्ट दिया मैंने एक्सपेक्डी नहीं किया था मैं उन्हें मेल करूंगी पता एक दिन मेल करूंगी पर नहीं कर रही हूं क्यों क्यों कि टाइम नहीं है भूल जाते हैं यार दिन में 24 गंटे होते हैं तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं आठ गंटे आठ गंट उससे साधा तो नहीं करते होगे, फिर भी आठ घंटे बचते हैं, तो ये बोलना कि time नहीं है, गलत है, ये बोलना सही है कि time तो है, बट हमें time को prioritize करना नहीं आता है, हमें ये design करना नहीं आता है, कि कौन से काम को पहले preference दे, ताकि हमारा कुछ काम बने, बहले बता दू आप तो अभी तक हो ही जाता है, वैसे इस बात में एक पॉइंट भी है, अगर अभी में आपसे पुछू कि कल कसौटी में क्या हुआ था, तब आप ठीक बता दोगे है, हाँ, तो एक सीरियल देखती हू दिन में वह भी छोड़ दो, दिन भर में किटर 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 से दिमाग जाता है, एक सीरियल से मुझे थोड़ा सा रिलीफ मिलता है, उससे भी तुमको प्रॉबलम है, वो भी छोड़ दे, इतनी परिशानी क्यों है तुम्हे मेरे लाइफ से, ऐसी कोई परिशानी निया, आप आराम से देखो, एक सीरियल ही तो देखते हो, एक ही ना, तब तक त पर मेरे पास टाइम नहीं है, तो चलिए, अब प्रॉबलम समझ में आ गई, कि ये मेरा मोटिव है, इसी चीज के लिए मेरे पास टाइम नहीं है, ये अपने पता कर लिया, अब हम इसके सलूशन की तरफ चलते हैं, मैंने अपनी पहले के वीडियो में भी बोला है, प्लान सेकंड रिलेटेड सेल्फ रिलेटेड होगी कि आपको खुद के लिए क्या करना था, थर्ड रिलेटेड होगी, फ्यूचर पे फोकस करके या फिर उस चीज पे फोकस करके लिए जिसके लिए हम बोलते रहते हैं कि हमारे पास टाइम नहीं है, तो फर्स टेप क्या होगा, अब मैं बैठी और मैं आज बच्चे स्कूल चले गए, हजबन ओफिस चले गए, अब मैं पेपर लेकर बैठी, अब मैं तीन चीजों का लिस्ट बना रही हूँ, एक मैंने लिस्ट बनाई कि वो वरंडा वाले अलमारी मुझे साफ करनी है, सेकंड चीज मैंने बनाई, एक मैंने समान करीदा था, इसका कंप्लेन है, उसे मैं मेल करूंगी, ठीक है, ये दो कहूंगी, अब थर्ड चीज जो है, थर्ड चीज आपके लिस्ट की होगी, उसमें आप ये लिखो कि क्योंकि मुझे कुछ काम करना है, तो मैं आज इंटरनेट पर रिसेर्च करूंगी कि क क्या क्या options है, जो हम लोग घर बैठे कर सकते हैं, अगर आपको कुछ भी job करना है, तो आप बहुत सारा आसा आपको वीडियो मिल जाएगा, मैंने खुद ने बहुत सारे वीडियो बनाये में कि घर से बिजनस कैसे करे, लिंक डेस्रिप्शन में छोड दूगी, तो अब आ आज मैं क्या कर रही हूँ, मैंने डिसाइड किया कि मैं चलिए content writing करोंगी, content writing क्या होता है, websites के लिए article लिखना होता है, ऐसे बहुत सारे लोग है, जो हायर करते हैं, हम उनके लिए content लिख सकते हैं, और उसमें वो आपके freelancing काम है, तो क्या है, आप दिन में आपके पाँ ज लिखो या फिर एकदम ही मतलिको, पूरा आपके ऊपर dependent है, फ्रीलांसिंग काम है, तो यह मेरे लिए एकदम perfect है, अभी मेरे वासे तना time तो रहता नहीं है, तो मैं यह काम कर सकती हूँ, मुझे ऐसा लगा, ठीके, तो अब मेरा next step क्या हुआ, कि मैंने final किया कि मुझे क्या वहाँ पर पार्ट टाइम जॉब्स में इस तरह से जॉब्स अवेलेबल रहते हैं, वहाँ पर मैंने mail किया, पांजन को mail किया, इस तरह से आप हर दिन एक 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 पार्ट कर रहे हो towards that goal, जो आपको अचीव करना है, जिसके लिए बोलते हो कि वो अचीव करने के मेरे पास time नहीं है, इसी तरह से आप next step में आप पांजन को mail किया, फिर आपको reply आया, फिर अगर नहीं आया तो और पांजन को mail किया, यह नहीं समझ माया, यह काम सेट नहीं वा तो दूसरे काम पे सेट के, but you don't have to stop, you have to keep doing it, हर दिन का सिर्फ एक काम करना है आपको अपने मिनिट पहले उठो, जब सब उठते हैं उससे सिर्फ 15 मिनिट पहले वो जो सुपून का टाइम होता है, एक ग्लास में गरम पानी लेकर बैठे या चाई या कॉफी लेकर आराम से आप बैठो चैर पे या जहां भी आपका वरंड़ा है और शांती से पियो, it's a very peaceful time for yourself, उस जो सबसे जादा हमारा time consume करता है, हमारे को distract करता है time consume करने पे वो है, social media वो है, अपना mobile phone जो हम लोग दिन भर ये करते रहते हैं, इस पे मेरा proper video बनाया हुआ है, कि mobile phone का जो addiction है, वो हम बड़े कैसे छोड़े, उस पे video है, वो भी description में लिंक होगा, आप देख सकते हो, वो क